जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग 11th Agriculture का जो फिजिक्स है दोस्तों उसको हम लोग देखने वाले हैं। तो दोस्तों ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है जो 2023 में जो है 11th Agriculture का एग्ज़ाम देंगे। तो दोस्तों उसमें जो है एक सब्जेक्ट आता है जो कृषि भौतिकी एवं जलवायु विज्ञान, ठीक है, तो उसका जो है हम लोग मॉडल पेपर देखेंगे। तो दोस्तों इसमें मैं है 2017 से लेकर 2022 तक के सभी पेपर पे जो है मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो ये मेरा पहला वीडियो है कृषि भौतिकी एवं जलवायु विज्ञान पे, जो दोस्तों 2023 के बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इस वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए आज की वीडियो जो है शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहला हमारा क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो बहुविकल्पीय प्रश्न होता है, और दोस्तों चार बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं और प्रत्येक प्रश्न जो है एक नंबर के होते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, कंपन करते हुए किसी स्वरित्र द्वारा उत्पन्न ध्वनि का वेग 400 मीटर प्रति सेकंड है, ठीक है। तो ध्वनि का वेग दोस्तों कितना है, 400 मीटर प्रति सेकंड है, तथा ध्वनि की तरंग दैर्घ्य दोस्तों तरंग दैर्घ्य को दोस्तों जो है लेमडा से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो 2 मीटर है तथा स्वरित्र की आवृत्ति होगी, तो आवृत्ति ज्ञात करना है। तो यहाँ पे दोस्तों स्वरित्र की आवृत्ति बराबर होता है, ठीक है, स्वरित्र की आवृत्ति को इस प्रकार प्रदर्शित करते हैं, बराबर क्या होता है दोस्तों, ध्वनि का वेग, ठीक है, ध्वनि का वेग को बी से प्रदर्शित करते हैं, और ध्वनि बटे क्या होता है दोस्तों, ध्वनि का तरंग दैर्घ्य, ठीक है, बटे क्या होता है, ध्वनि का तरंग दैर्घ्य। तो ध्वनि का तरंग दैर्घ्य को दोस्तों जो है लेमडा से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों दिया है ध्वनि का वेग कितना दिया दोस्तों, तो ध्वनि का वेग दिया है 400 मीटर प्रति सेकेंड, बटे यहाँ पे जो है दोस्तों तरंग दैर्घ्य कितना है, 2 मीटर है, ठीक है। तो इसको लेमडा से प्रदर्शित करेंगे और दो बराबर दो से दोस्तों 400 में भाग देंगे तो कितना आएगा दोस्तों, 200 आएगा, ठीक है, कितना आएगा, 200 आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, 200 हर्ट्ज, ठीक है। आवृत्ति का मात्रक क्या होता है दोस्तों, तो आवृत्ति का मात्रक होता है हर्ट्ज, ठीक है। तो लास्ट में हर्ट्ज लगा देंगे क्योंकि ये जो है आवृत्ति का मात्रक है। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चल कुंडल धारा मापी में आयताकार कुंडली को किस फ्रेम पर लपेटा जाता है वह बना होता है। तो दोस्तों चल कुंडल धारा मापी में जो लपेटा जाता है फ्रेम, ठीक है, आयताकार कुंडली पर, वो दोस्तों किस चीज़ का बना होता है। ऑप्शन ए है तांबे का, बी चांदी का, सी एल्युमिनियम का और डी लोहे का। तो दोस्तों जो फ्रेम लपेटा जाता है वो किसका बना होता है दोस्तों, तो वो बना होता है एल्युमिनियम का, ठीक है। इसमें दोस्तों जो है आंसर गलत दिया है, ठीक है, किसका बना होता है, एल्यूमिनियम का बना होता है। तो ऑप्शन तीसरा जो है हमारा वो सही हो जाएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है, ठीक है। तो दोस्तों कांच का अपवर्तनांक किस रंग के लिए जो है सबसे अधिकतम होता है, ए हरे रंग के लिए, बी पीले रंग के लिए, सी लाल रंग के लिए और डी बैंगनी रंग के लिए, ठीक है। तो दोस्तों कांच का अपवर्तनांक जो होता है वो बैंगनी रंग के लिए दोस्तों सबसे अधिक होता है, ठीक है। बैंगनी रंग के लिए क्या होता है दोस्तों, सबसे अधिकतम होता है। और अगर सबसे कम पूछे, ठीक है, सबसे न्यूनतम पूछे तो सबसे न्यूनतम किसके लिए होता है दोस्तों, तो लाल रंग के लिए दोस्तों जो है कांच का अपवर्तनांक सबसे कम होता है। और सबसे अधिकतम किसके लिए होता है, तो सबसे अधिकतम होता है बैंगनी रंग के लिए। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बिंदु पर किसी वस्तु से जा से जाने वाली उसमें विकिरण की तीव्रता उस वस्तु से बिंदु बिंदु के दूरी के क्या होती है दोस्तों, तो दोस्तों जो है उसमें विकिरण की तीव्रता वस्तु से उस बिंदु के दूरी के क्या होती है दोस्तों, व्युत्क्रमानुपाती होती है, ठीक है। ऑप्शन सेकंड हमारा सही हो जाएगा। इसमें भी दोस्तों यहाँ पे जो है ऑप्शन गलत दिया, ठीक है। तो क्या होगा दोस्तों, व्युत्क्रमानुपाती होगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी लंबाई 10 के पावर माइनस चौदह मीटर के बराबर होती है, ten to the power minus fourteen metre के बराबर होती है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे दिया है एक माइक्रोन, तो एक माइक्रोन का क्या होता है दोस्तों, तो एक माइक्रोन का होता है दस के पावर माइनस सिक्स, ठीक है। एक माइक्रोन बराबर क्या होता है, दस के पावर माइनस सिक्स, ठीक है। और एक एंगस्ट्रॉम बराबर क्या होता है दोस्तों, तो एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है ten to the power ten, ठीक है, माइनस टेन। और दोस्तों यहाँ पे दोस्तों जो है टेन के पावर माइनस फोर्टीन किसके बराबर होगा, तो एक एक्सरे यूनिट के बराबर होगा। अब दोस्तों एक और पूछा तो जाता है यहाँ पे, एक फर्मी मीटर बराबर क्या होता है, ठीक है। एक फर्मी मीटर बराबर क्या होता है, तो दोस्तों एक फर्मी मीटर बराबर होता है दस के पावर माइनस फिफ्टीन, ठीक है। एक फर्मी मीटर बराबर क्या होता है, दस के पावर माइनस फिफ्टीन, ठीक है। तो एक माइक्रोन का याद कर लीजिएगा, एक एंगस्ट्रॉम का याद कर लीजिएगा, और एक एक्सरे यूनिट और एक फर्मी मीटर का दोस्तों जो है आप याद कर लीजिएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे निश्चित उत्तरीय प्रश्न है, एक एक नंबर के हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, एसआई प्रणाली के अंतर्गत आने वाली मूल राशियाँ कौन सी हैं, ठीक है। तो दोस्तों एसआई प्रणाली के अंतर्गत जो है कितनी मूल राशि आती हैं, सात मूल राशि आती हैं, ठीक है। तो पहला कौन सा दोस्तों, तो पहला है हमारा लंबाई, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे इसका मात्रक भी पूछ लेता है, तो मैं आपको मात्रक भी बताते चलूँगा, ठीक है। तो लंबाई का मात्रक क्या होता है दोस्तों, तो लंबाई दोस्तों जो है वो किस में नापी जाती है, मीटर में नापी जाती है, ठीक है। पहला मात्रक हो गया हमारा, मूल राशि हो गया। दूसरा द्रव्यमान, ठीक है। तो द्रव्यमान को किसमें नापा जाता है, तो द्रव्यमान को दोस्तों जो है किलोग्राम में नापा जाता है। द्रव्यमान को किसमें नापा जाता है, किलोग्राम में। और दोस्तों समय को किसमें नापा जाता है, तो समय को जो दोस्तों जो है सेकंड में नापा जाता है, ठीक है। समय को किसमें नापा जाता है, सेकंड में। और विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है दोस्तों, तो विद्युत धारा का मात्रक होता है एम्पियर, ठीक है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। और पदार्थ की मात्रा को किसमें नापा जाता है दोस्तों, तो पदार्थ की मात्रा को दोस्तों नापा जाता है मोल में नापा जाता है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे एक और होता है, ठीक है, यहाँ पे सात होते हैं, यहाँ पे पाँच ही दिया है, तो मैं बता देता हूँ। देखिए हमारा छठा होता है ताप, ठीक है। ताप को दोस्तों किसमें नापा जाता है, तो ताप को दोस्तों नापा जाता है केल्विन में, ठीक है। ताप को किसमें नापा जाता है, केल्विन में नापा जाता है। और दोस्तों हमारा लास्ट है, सातवां है ज्योति तीव्रता, ठीक है। ज्योति तीव्रता, तो ज्योति तीव्रता को किससे नापा जाता है दोस्तों, तो ज्योति तीव्रता को नापा जाता है कैंडिला से, ठीक है। किससे नापा जाता है, कैंडिला जो है ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो दोस्तों पेपर में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आप इस सभी को जो है याद कर लीजिएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बिंदु पर एक बल आर कार्य कर रहा है, ठीक है। इस बल से थीटा कोण बनाती हुई दिशा में उसका घटक क्या होगा। तो दोस्तों एक बिंदु पर एक बल क्या कार्य कर रहा है, आर कार्य कर रहा है, तो इस बल से कोण बनाती हुई दिशा में उसका घटक क्या होगा, ठीक है। तो आर बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा, आर बराबर हो जाएगा कॉस थीटा, ठीक है। आर बराबर क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा।
अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की सतह पर जी का मान बताइए। यानी कि दोस्तों पूछा है पृथ्वी की सतह पर जी मतलब गुरुत्वीय त्वरण, यानी कि गुरुत्वाकर्षण मान कितना होता है पृथ्वी की सतह पर। दोस्तों पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान कितना होता है, नौ दशमलव आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, ठीक है। जी बराबर कितना होता है, नौ दशमलव आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। और यहाँ पर जी का मतलब क्या है, गुरुत्वीय त्वरण है। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे किसी चालक के प्रतिरोध एवं उसके पदार्थ के विशिष्ट प्रतिरोध से क्या संबंध होता है। तो यहाँ पे दोस्तों चालक का प्रतिरोध और पदार्थ के विशिष्ट प्रतिरोध में दोस्तों जो है संबंध पूछा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, आर बराबर रो अपान आर बराबर रो इंटू एल अपान ए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आर मतलब क्या होता है, चालक का प्रतिरोध होता है। और दोस्तों यहाँ पे जो पी की तरह है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं रो, ठीक है। रो मतलब क्या होता है, चालक के पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध, और एल बराबर क्या होता है, चालक की लंबाई, और ए बराबर होता है चालक का परिच्छेद क्षेत्रफल, ठीक है। तो इसको याद कर लीजिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, पेपर में दोस्तों दो तीन बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इसको आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओला एवं हिम में अंतर ज्ञात करना, ठीक है, अंतर स्पष्ट करना है। तो ये एक नंबर का है। तो देखिए ओला क्या होता है दोस्तों, ओला उसे कहते हैं जो छः हज़ार मीटर की ऊंचाई पर, छः हज़ार मीटर की ऊंचाई पर माइनस बीस डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है, बर्फ़ के रूप में दोस्तों जम जाता है और जमकर जो पृथ्वी पर गिरता है, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, ओला कहते हैं, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, ओला कहते हैं। दोस्तों जो छः हज़ार मीटर की ऊंचाई पर माइनस बीस डिग्री सेल्सियस पर बर्फ़ के रूप में जमकर गिरता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, ओला कहते हैं। और हिम उसे कहते हैं दोस्तों जो जैसे वायु में जो वाष्प होता है, ठीक है, वायु में जो वाष्प होता है दोस्तों, वायु में जल के कुछ अणु होते हैं, आप लोगों को पता होगा। तो वायु में जो वाष्प होता है वो संघनित होकर, ठीक है, वो क्या होता है दोस्तों, संघनित होकर सीधे जो दोस्तों जो है हिमकणों के रूप में जम जाती है, ठीक है। और हिमकणों के रूप में जमकर दोस्तों जल के रूप में जो है पृथ्वी पर गिरती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, हिम कहते हैं, ठीक है। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर कोई वस्तु एक वृत्त की परिधि पर पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से गति कर रही है, आधा चक्कर पूरा करने के बाद वेग और चाल में क्या परिवर्तन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों कोई वस्तु है जो वृत्त की परिधि पर पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से गति कर रही है, ठीक है, आधा चक्कर पूरा करने के बाद उसके वेग व चाल में क्या परिवर्तन होगा। तो देखिए वेग में क्या परिवर्तन होगा दोस्तों, तो वेग में दोस्तों उसके दिशा में परिवर्तन हो जाएगा, वेग के कारण दोस्तों उसके दिशा में जो है परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है। और चाल में क्या परिवर्तन होगा दोस्तों, तो चाल में दोस्तों यहाँ पे परिमाण समान होने के कारण, ठीक है, परिमाण समान होने के कारण चाल में दोस्तों कोई परिवर्तन नहीं होगा। चाल में क्या होगा दोस्तों, चाल में कोई परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है। और वेग में दोस्तों क्या है, दिशा परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है, वेग का क्या हो जाएगा, दिशा परिवर्तन हो जाएगा। और चाल में दोस्तों परिमाण समान होने के कारण यहाँ पे कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसान पौधों को पाले से बचाने के लिए खेत में पानी क्यों भर देते हैं। तो आप सभी ने सुना होगा दोस्तों, शीत ऋतु में दोस्तों पाले से बचाव के लिए दोस्तों किसान क्या करते हैं, खेतों में पानी भर देते हैं।
अब ऐसा वो लोग क्यों करते हैं, देखिए, क्योंकि दोस्तों जो है जल की विशिष्ट ऊष्मा दोस्तों जो है अधिक होती है। जल की एक प्रकार की विशिष्ट ऊष्मा होती है जो दोस्तों क्या होती है, अधिक होती है, जिससे क्या होता है दोस्तों, जो है खेत में जब पानी भर दिया जाता है तो जल की जो ऊष्मा होती है दोस्तों, वो ऊष्मा दोस्तों पौधों को मिलती रहती है, ठीक है। जल में जो विशिष्ट ऊष्मा है वो पौधों को मिलती रहती है, जिससे दोस्तों पौधे के अंदर का जो जल होता है वो जमता नहीं है, ठीक है। और उनकी कोशिकाएँ दोस्तों जो है वैसे की बनी रहती हैं और उन पे दोस्तों पौधों पे जो है पाला भी नहीं टिकता है, क्योंकि पानी जब भर देंगे तो जल की विशिष्ट ऊष्मा अधिक होने के कारण दोस्तों जो पाला है वो नीचे गिर जाएगा, ठीक है। पाला नहीं बैठेगा पौधों पर, जिससे उसके अंदर की कोशिकाएँ नहीं जमेंगी और पौधा दोस्तों सुरक्षित रहेगा। इसलिए दोस्तों पाले से बचाव के लिए किसान जो है खेतों में पानी भर देते हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋतु भविष्यवाणी किन आधारों पर की जाती है? यानी कि मौसम का पूर्वानुमान किस आधार पर दोस्तों ज्ञात किया जाता है कि बारिश होने वाली है, शीत ऋतु आने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों ये चार पांच फैक्टर पर जो है डिपेंड करता है। पहला क्या हो गया दोस्तों हमारा, पहला कि वायु का दाब कैसा है, ठीक है, वायु का दाब कैसा है। अब दोस्तों पहला क्या हो गया दोस्तों, वायु का दाब कैसा है। दूसरा दोस्तों वायु की गति, ठीक है, वायु की गति कैसी है, ये भी एक फैक्टर है, ठीक है। आर्द्रता कैसा है, ठीक है, आर्द्रता भी डिपेंड करता है। और दोस्तों वर्षा की मात्रा कैसी है, और दोस्तों सूर्या सूर्यास्त कब हो रहा है और सूर्योदय कब हो रहा है, ठीक है। ये सभी दोस्तों जो है इन सभी के आधार पर जो है ऋतु की भविष्यवाणी की जाती है। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस के पावर एट मीटर प्रति सेकंड है, छः हज़ार एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य के प्रकाश की आवृत्ति ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे वायु में प्रकाश की चाल दिया है, ठीक है, और छः हज़ार एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य के प्रकाश की आवृत्ति हमको ज्ञात करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो है प्रकाश की चाल को हम लोग सी बराबर लिखते हैं थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर प्रति सेकंड है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे जो है तरंग दैर्ध्य दिया है छः हज़ार एंगस्ट्रॉम, तो इसको दोस्तों हम लोग सबसे पहले है जो है मीटर में परिवर्तित करेंगे, ठीक है। तो छः हज़ार, और दोस्तों मैंने आपको अभी पहले ही बताया है कि एक एंगस्ट्रॉम बराबर कितना होता है दस के पावर माइनस दस मीटर, ठीक है। एक एंगस्ट्रॉम बराबर कितना होता है दस के पावर दस मीटर, ठीक है। तो इसको दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे एक सूत्र होता है दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि आवृत्ति बराबर क्या होता है, तो आवृत्ति बराबर होता है प्रकाश की चाल बटे तरंग दैर्ध्य, ठीक है। और तरंग दैर्ध्य को किससे प्रदर्शित करते हैं, तो लेमडा से करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्रकाश की चाल कितना दिया है दोस्तों, थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर प्रति सेकंड दिया है, और बटे में जो है तरंग दैर्ध्य कितना है दोस्तों, तो तरंग दैर्ध्य जो है छः हज़ार गुणे दस के पावर माइनस दस, क्योंकि हमने जो है एंगस्ट्राम को जो है मीटर में परिवर्तित कर लिया है, ठीक है। तो अब दोस्तों जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, तो आएगा बराबर zero point five into ten के पावर फिफ्टीन, ठीक है। और दोस्तों जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे होगा एक दशमलव दोस्तों यहाँ से कट जाएगा, तो यहाँ पे फिर पंद्रह के जगह पे दोस्तों जो है चौदह हो जाएगा, ठीक है। तो कितना आएगा दोस्तों, पाँच गुणे दस के पावर चौदह। और आवृत्ति की मात्रक क्या होता है दोस्तों, तो आवृत्ति का मात्रक होता है हर्ट, ठीक है। हर्ट्ज जो बोलते हैं आवृत्ति का मात्रक, मैंने आपको पहले ही बताया था। तो यही दोस्तों जो है हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊष्मा के कारण मृदा में होने वाले भौतिक परिवर्तनों का उल्लेख कीजिए। तो दोस्तों ऊष्मा के कारण जो है मृदा में कौन-कौन से भौतिक परिवर्तन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऊष्मा के कारण जो है मृदा में निम्न परिवर्तन होते हैं। पहला दोस्तों है भूमि का रंग, ठीक है। भूमि का क्या होता है दोस्तों, भूमि के रंग में दोस्तों परिवर्तन आ जाता है, ठीक है। भूमि का जो है आपेक्षिक घनत्व भी बदल जाता है और मृदा के चिपकने का गुण जो है परिवर्तित हो जाता है, भूमि का गठन, ठीक है। इन सभी में दोस्तों जो है परिवर्तन आ जाता है, ठीक है, ऊष्मा के कारण। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वीय त्वरण जी की परिभाषा दीजिए, ठीक है। तो गुरुत्वीय त्वरण जी की परिभाषा क्या होती है, देखिए कोई वस्तु है स्वतंत्रता पूर्वक दोस्तों जो है, ठीक है, कोई वस्तु है जो स्वतंत्रता पूर्वक पृथ्वी की ओर गिर रही है, ठीक है। तो जब इसमें इसके वेग में दोस्तों एक सेकंड में जो परिवर्तन होगा, इसके वेग में दोस्तों जो है एक सेकंड में जो परिवर्तन होगा वही उसका क्या कहलाएगा दोस्तों, गुरुत्वीय त्वरण कहलाएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, और मात्रक लिखिए। तो गुरुत्वीय त्वरण का मात्रक क्या होता है दोस्तों, तो गुरुत्वीय त्वरण का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। गुरुत्वीय त्वरण का मात्रक क्या होता है दोस्तों, तो गुरुत्वीय त्वरण का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। और दोस्तों इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि पृथ्वी के भीतर जाने पर जी का मान बढ़ता है या घटता है। तो दोस्तों जब पृथ्वी के भीतर जाएंगे तो गुरुत्वाकर्षण का मान क्या होगा दोस्तों, घट जाएगा, ठीक है। गुरुत्वाकर्षण का मान क्या होता है दोस्तों, घट जाता है। और यहाँ पे पूछा है पृथ्वी के केंद्र पर जी का मान कितना होता है। तो दोस्तों पृथ्वी के केंद्र पर जी का मान क्या होता है दोस्तों, तो पृथ्वी के केंद्र पर जी का मान होता है शून्य, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे बाकी सारे जो है लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। तो इन सभी क्वेश्चन को दोस्तों आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और स्वयं जो है दोस्तों बुक से पढ़कर याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन जो है याद करने वाले क्वेश्चन हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप इसको जो है स्क्रीनशॉट लेके रखिए, ठीक है। और पेपर के टाइम आप सभी जो है इन क्वेश्चन को ज़रूर तैयार करके जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों लगभग सभी जो क्वेश्चन हैं याद करने वाले हैं, ठीक है। व्यतिकरण की परिभाषा दोस्तों हर बार पूछ लेता है, ठीक है। तो व्यतिकरण आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा। और तरंग की आवृत्ति, तरंग दैर्ध्य तथा तरंग के वेग में संबंध स्थापित कीजिए, ये क्वेश्चन दोस्तों भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इन सभी क्वेश्चन को आप पढ़ लीजिएगा। और दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर दबाएगा। तो मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।